प्रतिभा और कला किसी माहौल या किसी संसाधन की मोहताज नहीं होती है, ये एक कहावत है और इसे सच कर दिखाया है। मधुबनी में यहाँ लहरियागंज निवासी हैं shivan paswan और उनकी पत्नी शांति देवी। ये दंपति पिछले लगभग पाँच दशक से जो मधुबनी पेंटिंग का ही एक स्वरूप माना जाता है, अब godna painting, उस पेंटिंग से जुड़े रहे हैं। और अभी जो नया ये अभी जो padma shri अवार्ड की जो घोषणा हुई है उसमें इस दंपति को padma shri अवार्ड के लिए चयनित किया गया है और उसके बाद यहाँ के कलाकारों में काफ़ी खुशी है। अभी मैं shivan paswan और जो शांति देवी हैं उनके घर पर मौजूद हूँ। आप देख सकते हैं कि ये इनका ये जो आंगन है और यहाँ भी कलाकार जो हैं जो godna painting से जुड़े हैं वो भी काफ़ी संख्या में जुड़ यहाँ सब पहुँचे हैं। लोगों में खुशी है। और ये जो godna painting न सिर्फ ये shivan paswan और शांति देवी खुद इस पेंटिंग से पाँच दशक से जुड़े रहे हैं, बल्कि कहा जाता है कि godna painting की शुरुआत भी इसी दंपति के द्वारा हुई थी। आज से लगभग करीब पाँच दशक पहले ये मधुबनी पेंटिंग से ही ये जुड़े हुए थे, लेकिन बताया जा रहा है कि मधुबनी पेंटिंग पर उस दौरान कुछ जाति विशेष का अधिकार या दावा होता था, तो उसके बाद एक द्वंद्व की स्थिति आई, जो फिर उसके बाद इन्होंने जो shivan paswan हैं वो खुद एक नई जो मधुबनी पेंटिंग से मिलता जुलता एक जो नई एक स्वरूप जो इस पेंटिंग का शुरू हुआ और उसका नाम रखा गया godna painting. और ये आप देख सकते हैं कि ये वो godna painting है जिसमें लगभग लगभग ये भी मधुबनी स्टाइल में ही काफ़ी बारीक ये पेंटिंग ये भी की जाती है, लेकिन ये मधुबनी की पेंटिंग की तरह काफ़ी चटक रंगों से ये सराबोर नहीं होती है, ये इसमें कुछ सादगी होती है। और ये अभी padma shri अवार्ड जो मिला है तो शांति देवी खुद तो अभी यहाँ नहीं हैं, वो दिल्ली में हैं, लेकिन उनके जो पति हैं शिवन जी, वो shivan paswan हमारे साथ हैं। जैसे शिवन जी, बहुत बहुत बधाई और शुभकामना आपको, अभी padma shri अवार्ड के लिए चुना गया है, आज तक की ओर से बहुत बहुत शुभकामना आपको।
हाँ, धन्यवाद दे रहा हूँ सबका कि सबका मेहनत सब किए हैं, सब हमारे बिहार खुशी है इससे।
अच्छा, ये जो godna painting है, जो मधुबनी पेंटिंग को तो काफ़ी लगभग दर्जन भर अवार्ड padma shri वगैरह मिलता रहा, लेकिन गोदना में पहली बार हुआ है। और अभी केंद्र सरकार के द्वारा जो भी अवार्ड की घोषणा हुई है उसमें नाम है अभी आप लोगों का, तो क्या लग रहा है, क्या कहेंगे जो ये देर हुआ लेकिन क्या?
हाँ, देर हुआ है सर, लेकिन तंदुरुस्त हुआ है।
अच्छा, तो क्या
मेहनत का फल जो मीठा होता है, मेहनत करिए, फल देने वाले बैठे हुए हैं। आप लोग का भी इसमें सहयोग है सब आदमी का।
तो जैसे अभी जो सर, सरकार के द्वारा ये पहल हुई है तो क्या कहेंगे?
बहुत खुशी है, हमारे पूरा बिहार भी खुशी है, जितना भी है दलित वर्ग के लोग सब खुश है कि कम से कम दलितों में तो दो गोरा के अवार्ड मिला है पद परमेश्वरी, तो सब खुश है। ऐसे पूरा बिहार वासी हमारे लिए सब खुश है।
और हमारे प्रधानमंत्री भी खुश हैं, तब दिए हैं ना हम लोग का अवार्ड।
तो ये जो godna painting है, ये इसके बारे में बताया जाता है कि आप तो पाँच दशक से लगभग अड़तालीस साल से इस पेंटिंग से जुड़े हुए हैं और आप ही के द्वारा इस पेंटिंग की शुरुआत भी हुई थी।
जी जी।
तो क्या ये पूरा कहानी है, क्या था ये?
ये राजा सलहेश, मोतीराम, बुधेश्वर तीनों भाई थे।
अच्छा, ये जैसे आप लोग जो राजा सलहेश जो देवता के रूप में जिन्हें पूजते हैं, उनके ऊपर ये पेंटिंग आधारित है पूरा।
तो तीनों भाई हाँ जी जी। पेंटिंग, हाँ, ये सारे पेंटिंग उन्हीं का ऊपर में बनाए हुए हैं। और इसमें हम लोग गाना भी आप गाते हैं तो बहुत सुंदर लगता है।
तो ये क्या गाते हुए भी पेंटिंग करते हैं आप लोग क्या?
गाते, हाँ, गाते भी है, गा, हाँ
तो जैसे कुछ सुनाइए, क्या गाते हुए पेंटिंग करते हैं आप लोग?
बनाते हैं हम लोग गाते हुए।
हाँ जी, क्या गाते क्या हैं जैसे?
हियाब हो वो देव रे मोती ये राम, हिया हो बर हित तोरा मिलत देवर बे बर मित तोरा मिलत, आ भैया सन सहोदरा तोरा दुनिया में नहीं मिलत नहीं हो देवर मोती राम। आब हो देवर मोती राम, या हो गाव ना करा का परलोभिया हमरा घर बा में बैसला कै, अपन बिराजै छै राज अब मोरंगबा नहीं हो देवर मोती राम। राजा सलहेश तीन भाई थे, तो बड़े भाई राजा सलहेश थे, छोटे भाई मोती राम है, उससे छोटे बउआ बुधेश्वर है। जब कुसुमा मालिन को शादी करके लाए घर में राजा सलहेश महाराज, तो बोले लाकर घर में तो बैठा दिए गौना करके, बोले हम शिकार खेलने जंगल जा रहे हैं। इधर दुर्गा महारानी जो है सो उनका नहीं पूजा दिए, तो विरुद्ध होकर राजा मच्छिंदर को सपना दिए कि ये जो आए हैं शिकार खेलने के लिए, इसका जंगल से अपहरण कर लो। राजा मच्छिंदर क्या किए तो वो आए जंगल में आ उनका जो है सो हरण करके ले गए, भेड़ा बना दिए। वहाँ पर दो अति जो होता है डाइन जिसको कहते हैं, वो नैना मैना जोगिन को वहाँ पहरा रख दिए।
तो ये जैसे राजा सलहेश से जुड़ी जितनी जो कथाएं हैं या कहानी है, वो सब आप लोग इस पेंटिंग में उसको उकेरते हैं, वो दिखाते हैं।
हाँ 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 हाँ,
जैसे ये जो अभी पेंटिंग है, ये जो आपका, ये भी उससे ही जुड़ा हुआ है क्या?
सारे पेंटिंग उसी से तो दिखाए हैं।
जैसे जैसे इसमें क्या है, जैसे इसमें?
ये ये जो है जो केचुआ का सीन बनाए हुए हैं, तो हम लोग तो आँख से नहीं देखे हैं, पांच पृष्ठ से आ रहा है, तो केचुआ पर सुनते हैं कि धरती बसा हुआ है।
अच्छा,
इसी पर सारी कहानी इनका ऊपर कर दिए हैं कि ये सलहेश महाराज हुए ये बउआ बुधेश्वर हुए, और इनका जितना है हाथी है उसका सवारी भोलानंद हाथी, मंगला महावत, तो सब इसमें दर्शा दिए हैं। और कहीं कहीं जो है चिड़िया खजन चिड़ैया सो सब बना दिए हैं, तो बेसी अच्छा लगने से जो है कस्टमर आते हैं तो खरीद कर तुरंत ले जाते हैं।
अच्छा, मतलब जैसे बाज़ार में इस पेंटिंग की अब काफ़ी डिमांड बढ़ी है। अच्छा, ये जैसे ये पहले जो गोदना होता था काफ़ी सादगी होता था, लेकिन अब मार्केट में अब godna painting में उसमें भी कुछ कलर यूज हो रहा था।
बहुत बहुत।
क्या वो जैसे मार्केट में जो डिमांड हो रहा है उसके हिसाब से आप लोग इसका रूप बदल रहे हैं?
हम मार्केट में कोई कस्टमर आए बोले कि नहीं हमको इसी में कलर कर, कर दीजिए, अच्छा कलर तरक भड़क दीजिए कि हमको पसंद आवे, तो उसमें हरा पीला लाल ब्लू जितना कलर है सब मिलाकर बना देता हूँ कि सब खुश हो जाते हैं।
अच्छा, ये शिवन जी, जैसे आप जैसे इस पेंटिंग से लंबे समय से जुड़े रहे हैं और आपके द्वारा यहाँ बताया जा रहा है कि काफ़ी जो मतलब इसको सहेजने का भी काम कर रहे हैं कि जो आपके बाद ये ख़त्म ना हो, तो यहाँ आपके द्वारा जो बच्चों को सिखाया जाता है अभी क्या उसके लिए यहाँ कुछ ट्रेनिंग वगैरह का भी सुविधा है?
जी।
कैसे?
ट्रेनिंग तो बिहार सरकार द्वारा पच्चीसों बार चलाया है, भारत सरकार वस्त्र मंत्रालय द्वारा उससे भी।
अच्छा, तो यहाँ लगभग आपके गांव में ये जो लहरियागंज है, कितने लोग इस godna painting से लोग जुड़े हैं अभी?
हाँ, अभी तो हमारे पूरे फैमिली है जितना है, तीन भाई है, हम तीनों भाई करते हैं, बहन है, बेटी है, जितना है सब इसी पर निर्धारित है, कोई खेती बाड़ी हम लोग का नहीं है।
मतलब रोजी रोटी का जरिया भी अब यहाँ गांव में भी godna painting लोगों के रोजी रोटी से भी जुड़ रहा है,
हम्म। यही हम, हाँ जी जी, गाँव में नहीं, पूरा जितना यहाँ मोहल्ला है सब में जगतपुर, मिठौली, रहिका, धोनकी, रसीदपुर, जहाँ तहाँ जितपारपुर, सब इसमें जुड़ गए हैं। साढ़े सात हजार कलाकार को हम इस रोजी रोटी से जोड़े हैं अभी godna painting से।
मतलब godna painting के जरिए। तो आप दोनों, आप जो दंपति, आपकी जो पत्नी हैं शांति जी, वो अभी कहाँ हैं?
जी, वो दिल्ली गए हुए हैं सर।
दिल्ली गई। तो आप लोग जैसे दोनों आदमी मिल के इस पेंटिंग से लोगों को जोड़ते हैं और रोजी रोटी का जरिया भी अब लोगों का ये बन गया।
जी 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 जी, बहुत को अपना पाँव पर खड़ा करते हैं, महिला लोग को भी कितना साढ़े सात हज़ार आठ हज़ार को हम प्रशिक्षण देकर सबको आगे बढ़ा रहे हैं। हमारे दिमाग में एक ही घुसा हुआ है कि हम इसका फुलवारी लगावे, चारों तरफ जिधर ने अपना मन घुरावे उधर देखे कि खाली मधुबनी पेंटिंग नज़र आ रहा है। तो हम इसी से हम लगे हुए हैं कि जितना कलाकार हो सके, बहुत को हम बिना पैसा को सिखाते रहते हैं कि पाँव पर खड़ा होकर ये महिला को रोजी रोटी है, सरकार एक लगा दिया हुआ है, सब अपना कमाते हैं खाते हैं। आप कोई मर्द का भी नहीं इतना आशा करते हैं कि हमको ये देंगे तो हम खाएंगे, सो से छुटकारा मिला है।
मतलब महिलाएं भी सशक्त हुई, सब अपने पैर पे खड़ी हुई।
जी जी जी, जितना महिला है विशेष इसमें mithila paintings में या godna painting में महिलाएं काम कर रहे हैं। एक दो पुरुष है जो काम करते हैं, दो चार पाँच, नहीं तो महिलाएं पूरा है इस टीम में भरा हुआ।
तो ये shivan paswan हैं और आप ये देख सकते हैं कि यहाँ जो इनके द्वारा जो यहाँ एक कह सकते हैं कि एक जो बगीचा लगाया गया है यहाँ कि जो godna painting के ज़रिए आसपास, इनका कहना है कि जो जितने लोग यहाँ हैं आसपास, इनकी कोशिश है कि हर घर में रोजी रोटी का जरिया भी godna painting हो और ख़ासकर महिलाएं भी काफ़ी संख्या में इस पेंटिंग से जुड़ी हैं। और ये यहाँ जैसे कुछ महिलाएं भी हैं, जैसे कि की नाम भेलै अहाँके?
हमर नाम रेणु देवी भेलै।
अच्छा, तऽ अहूँ रेणु जी godna painting करै छियै?
जी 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 सर।
तऽ अहाँ सब जेना हिनकासँ जे shivan paswan जी छथिन या शांति देवी, हिनका सबसँ अहाँ सब प्रशिक्षण लेने रहियै?
प्रशिक्षण लेलिए सर, मेरा सास ससुर छथिन दोनों आदमी।
अच्छा, साउस ससुर छथिन।
जी। तऽ
तऽ एहिठाम जेना जते गोरा छियै सब गोदने पेंटिंगसँ जुड़ल छियै सब?
जी जी हाँ, हम लोग भी godna painting करै छियै सब पूरे फैमिली।
अच्छा अच्छा, आप भी गोद, अहाँके की नाम भेलै?
हुनके सबसे सिखलियै।
रेखा पासवान।
अच्छा, तो रेखा जी आप भी जुड़ी हुई हैं godna painting से?
जी सर, हम mithila painting godna painting दोनों से जुड़ी हुई है।
अच्छा अच्छा, तो सब यहाँ अपने अपने पैर पे सब पेंटिंग के जरिए, अपने कला के जरिए आप लोग सब अपने पैर पे खड़े हैं।
जी सर, हम पंद्रह साल से पेंटिंग बनाते हैं, साड़ी सूट बेडशीट हर एक कुछ बनाते हैं।
अच्छा, अच्छा, आपका क्या नाम है?
विमला देवी।
आप भी godna painting madhubani painting से जुड़ी हैं?
ना हाँ, मधुबनी पेंटिंग से जुड़े हैं, mithila painting कर रहे हैं।
अच्छा, आपका क्या नाम है?
प्रियंका कुमारी।
आप भी इस आर्ट से जुड़ी हुई हैं?
जी, पेंटिंग से, mithila painting से जुड़ल।
तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ जो एक शुरुआत हुई थी shivan paswan और शांति देवी के द्वारा, वो अब धीरे धीरे यहाँ रंग लाने लगी है। और यहाँ जो लहरियागंज जितवारपुर गांव के बगल में ये जो मोहल्ला है या गांव है, यहाँ अब हर घर में लगभग बताया जा रहा है कि लगभग साढ़े सात से आठ हज़ार कलाकार हैं godna painting से जुड़े हुए। और ये अभी जो padma shri अवार्ड मिला है इस दंपति को, तो इससे न सिर्फ यहाँ मतलब इस दंपति में बल्कि आसपास के जितने कलाकार हैं उनमें काफ़ी उत्साह है, खुशी है। लोग यहाँ की सरकार को भी इसके लिए इसका श्रेय दे रहे हैं। और लोगों का कहना है कि ये जो godna painting है ये न सिर्फ कला है बल्कि अब यहाँ के इस इलाके के लोगों के लिए रोजी रोटी का जरिया भी है। लोग देश विदेश में भी इस पेंटिंग की काफ़ी डिमांड बढ़ रही है। इससे यहाँ के कलाकारों में काफ़ी खुशी है, लोग काफ़ी उत्साहित हैं। अमित रंजन, Bihar Tak, मधुबनी।